Hello students, SN Professional Classes से मैं हेमंत गुप्ता आज आपके लिए लेके आया हूँ जो हमने सीरीज स्टार्ट की थी 2021 में ccs university द्वारा जो बीकॉम फाइनल ईयर का पेपर है Economic Law, उसका नेक्स्ट पार्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। किसी भी बालिका श्रमिक को कारखाने में लगाया जा सकता है। हमारे को ये बताना है कि महिला श्रमिक को कारखाने में लगाया जा सकता है तो उसको कारखाने में बुलाने और कारखाने में कार्य करने तक की जो तय समय सीमा है वो बतानी है कि सुबह कितने बजे बुलाया जा सकता है और शाम को अधिक से अधिक कितने समय तक कार्य स्थान पर रखा जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है प्रातः आठ बजे से साय सात बजे तक की समय अवधि। अर्थात किसी भी महिला श्रमिक को सुबह आठ बजे से पहले नहीं बुलाया जा सकता और उसे शाम को सात बजे के बाद कार्य के स्थान पर नहीं रोका जा सकता। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। क्वेश्चन है, एक युवक एक कारखाने में तब तक कार्य नहीं कर सकता जब तक कि उसके पास, ऑप्शन दिए गए हैं, कार्य करते समय उसके पास उपयुक्त प्रमाण पत्र या उसका टोकन ना हो, स्वस्थता का प्रमाण पत्र ना हो, उपयुक्त में से कोई नहीं हो या उपयुक्त दोनों प्रमाण पत्र हो। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है, एक युवक एक कारखाने में तब तक कार्य नहीं कर सकता जब तक कि उसके पास उपयुक्त दोनों प्रमाण पत्र हो। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई भी श्रमिक अवकाश प्रारंभ होने की तिथि से कम से कम कितने दिन पहले अवकाश के लिए आवेदन करना होगा? किसी श्रमिक को अवकाश प्रारंभ होने की तिथि से कितने दिन अपने अवकाश के लिए आवेदन करना होगा? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है पंद्रह दिन। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक कारखाना जो सामान्यतः डैश से अधिक महिला श्रमिकों को नियुक्त करता है वह एक शिशु गृह का रखरखाव करेगा। हमारे को बताना है कि किसी भी फैक्ट्री में क्रैच की सुविधा कब मैंडेटरी है। तो ध्यान रखेंगे, जब किसी कारखाने में महिला श्रमिकों की संख्या तीस हो जाती है तो हर एक फैक्ट्री को ये अपने कार्य स्थान पर शिशु गृह का प्रबंध करना होगा। ये होता क्या है कि यहाँ पे जो महिलाओं के बच्चे हैं वो बच्चे उनके खेलने कूदने खाने पीने की व्यवस्था होती है। तो उस स्थान को, उस कमरे को हम क्रैच बोलते हैं, जहाँ छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, क्योंकि माँ को देखभाल के लिए, अपने बच्चे को देखभाल के लिए वहाँ पर अपने कार्य स्थान से दे, आकर देखने के लिए भी परमिशन होती है। तो मेन है कि क्रैच, आपसे पूछा जाएगा कि क्रैच की सुविधा किसी फैक्ट्री में कब होना मैंडेटरी है, तो ध्यान रखेंगे यदि किसी फैक्ट्री में, किसी कारखाने में जो महिला श्रमिकों की नियुक्ति तीस और उससे अधिक हो जाती है तो उस स्थान पर फैक्ट्री एक्ट के अंतर्गत शिशु गृह होना आवश्यक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक का कारखाना अपने प्रत्येक डैश श्रमिकों के लिए कम से कम एक फर्स्ट एड बॉक्स का रख रखाव करेगा। तो first aid first aid box क्यों? क्योंकि अचानक से कोई हादसा हो जाए तो उसके लिए प्राथमिक उपचार दिया जा सके, तो वो होना किस स्थिति में कंपलसरी है, तो ध्यान रखेंगे यदि कारखाने पर डेढ़ सौ व्यक्ति कार्य करने के लिए हो जाते हैं या डेढ़ सौ या उससे अधिक, तो एटलीस्ट डेढ़ सौ, एक सौ पचास कर्मचारी हो जाते हैं, तो वहाँ पे फर्स्ट एड बॉक्स होना कंपलसरी है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक नए कारखाना अपने प्रत्येक नियुक्त श्रमिक को कम से कम कितने क्यूबिक मीटर स्थान प्रदान करेगा? हमारे को बताना है कि एक श्रमिक को बैठकर कार्य करने के लिए कितने क्यूबिक मीटर स्थान प्रदान किया जाएगा, तो कम से कम चौदह पॉइंट दो क्यूबिक मीटर का स्थान, ताकि वो आराम से बैठकर कार्य कर सके, देना जरूरी होगा। नेक्स्ट है, एक प्रौढ़ श्रमिक को सामान्यतः कारखाने में एक दिन में कितने घंटे से कितने से कितने घंटे से अधिक घंटे कार्य करने नहीं दिया जा सकता? तो ध्यान रखेंगे, एक प्रौढ़ श्रमिक को सामान्यतः कार्य करने में के लिए एक दिन में नौ घंटे से अधिक घंटे के लिए कार्य करने के लिए नहीं दिया जा सकता, यानी कि मैक्सिमम उनसे नौ घंटे तक कार्य लिया जा सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, अधिष्ठाता से तात्पर्य उस व्यक्ति से है जिसका कारखाने के मामलों में डैश होता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है स्टूडेंट्स वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अंतिम नियंत्रण, अल्टीमेट कंट्रोल जिसका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक जिला मजिस्ट्रेट अपने जिले का क्या होगा? तो अपने जिले का कारखाना निरीक्षक होगा, इंस्पेक्टर ऑफ द फैक्ट्रीज होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी कारखाने की दीवारों, छतों आदि को धोने धोने योग्य जल क्या कह रहा है कि जब किसी कारखाने की दीवारों, छतों आदि को धोने योग्य जल पेंट से पेंट किया जाता है तो उन पर कितने वर्ष की प्रत्येक अवधि में एक बार पुनः पेंट किया जाएगा? तो फैक्ट्री एक्ट के अंतर्गत ये जो नियम बनाया गया है, ये बनाया गया है प्रत्येक तीन वर्ष में कम से कम एक बार पुनः पेंट किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट है, डीमेट व्यवसाय के पक्षकारों में शामिल होगा। तो ध्यान रखेंगे डीमेट व्यवसाय के पक्षकारों में जो है क्लियरिंग हाउस, निर्गमनकर्ता कंपनी और डिपॉजिटरी भागीदार, ये सभी शामिल होंगे, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए विशेष तौर पे ध्यान रखेंगे बेटा, जो डीमेट अकाउंट है, अगर डीमेट अकाउंट की बात करें तो आपको शेयर मार्केट में शेयर्स को खरीद फरोख्त करने के लिए, फ्यूचर ऑप्शन की ट्रेडिंग करने के लिए आपका ट्रेडिंग अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट से पहले आपका डीमेट अकाउंट होना कंपलसरी है, जहां पर आपकी सिक्योरिटीज़ को डिजिटाइज वे में रखा जाता है। नेक्स्ट है, डिपॉजिटरी प्रतिभूतियों के डैश के रूप में धारण करता है, गैर भौतिक, भौतिक, उपयुक्त में से कोई नहीं, या दोनों ए और बी दोनों। तो ध्यान रखेंगे बेटा, डिपॉजिटरी प्रतिभूतियों को गैर भौतिक रूप में धारण करता है, डीमेटलाइज्ड फॉर्म में रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, प्रतिभूति के सर्टिफिकेट के समर्पण से संबंधित कौन सी धारा है? डायरेक्ट क्वेश्चन है, सेक्शन से संबंधित आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है धारा सिक्स, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय डिपॉजिटरी की संख्या है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन है। आ, ये स्टूडेंट्स प्रैक्टिकल लाइफ में अपने पास यूज भी किया है, लेकिन कुछ ही बच्चे हैं जिनको इसका सही विवरण ध्यान होगा। क्या है कि बेटा यहाँ पे हमारे को बताता है भारत में राष्ट्रीय डिपॉजिटरी की संख्या कितनी है, तो ध्यान रखेंगे भारत में जो राष्ट्रीय डिपॉजिटरीज की संख्या है वो दो है, और ये दो कौन-कौन से हैं, एक एनएसडीएल और एक सीडीएसएल।
Section thirty five option number C इसका correct.
बड़े ही इंपॉर्टेंट है, आपको मालूम होने चाहिए। कुछ स्टूडेंट्स को हम जानते हैं, कुछ स्टूडेंट्स इसके बारे में जानते भी होंगे, लेकिन आपको ध्यान होगा आपने नेड आईडी बनाई थी। आपसे कॉलेज में कहा गया था आपको नेड आईडी बनाना कंपलसरी है, तो कुछ बच्चों की नेड आईडी बनी हुई है, तो आपने वहाँ पर भी देखा होगा एनएसडीएल और सीडीएसएल के माध्यम से ये सर्विसेज जो है प्रोवाइड कराई जा रही थी स्टूडेंट्स को। अब आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है, तो बेटा आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि एनएसडीएल और सीडीएसएल, एनएसडीएल और सीडीएसएल बड़े ही इंपॉर्टेंट डिपॉजिटरी है। आपके लिए एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, देखते हैं सबसे पहले कौन स्टूडेंट्स इसके बारे में बताता है। तो आपके लिए जो क्वेश्चन है बेटा वो रहेगा, एनएसडीएल की स्थापना कब हुई थी, ये आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और सीडीएसएल की स्थापना कब हुई थी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आपसे नेक्स्ट एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभूतियों के भौतिक प्रमाण पत्रों को डैश डीमेट प्रक्रिया में क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे, प्रतिभूतियों के भौतिक प्रमाण पत्रों को डिफेस्ड किया जाता है डीमेट प्रक्रिया में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सर्वोच्च डी डीमेट नियामक है, हमारे को बताना है एपेक्स डीमेट रेगुलेटर कौन सा है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है सीडीएसएल। क्या है? CDSL, central depository service limited. Next question है, डीमेट प्रक्रिया अपनाने में तेजी का क्या कारण है। हमारे को बता बताना है कि डीमेट प्रक्रिया को अपनाने के लिए तेजी का मुख्य रूप से क्या कारण है। तो इस क्वेश्चन के जो ऑप्शन दिए गए हैं, प्रतिभूतियों में व्यापार, इसके साथ जुड़े लाभ, अनिवार्यता का अनुपालन या उपयुक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डिपॉजिटरी अधिनियम, निक्षेपागार अधिनियम लागू हुआ। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, 20 सितंबर उन्नीस सौ पिचानवे को डिपॉजिटरी एक्ट भारत में लागू हुआ था। कब हुआ था? 20 सितंबर उन्नीस सौ पिचानवे को। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेबी के आदेश से पीड़ित व्यक्ति डैश के समक्ष अपील कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है security appellate tribunal, security appellate tribunal. Next question है, सेबी के आदेश के विरुद्ध कितने दिन में अपील की जा सकती है। तो ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है 45 दिन। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। तो स्टूडेंट्स ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन।
वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सके। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and best of luck for your examinations.